प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज आपके लिए एक नया सेट लेकर हाजिर हुए हैं जो कि 2021 का प्रीवियस ईयर पेपर का पूरा पूरा सोल्यूशन है। जी हाँ दोस्तों, 2021 का प्रीवियस ईयर का पेपर आपको पूरे यूट्यूब चैनल पर इस तरीके के पिछले ईयर्स के पेपर्स का सोल्यूशन 100% कोई नहीं देने वाला है, मात्र इकलौता चैनल ये SKM study ही देने वाला है आपका पूरा सोल्यूशन। 2022 के मैंने करा दिया, जो लोग नहीं देखे हैं जाके देख सकते हैं, होम पेज पर सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, अभी सारे वीडियो प्लेलिस्ट में नहीं जोड़े हैं, आप जाके देखेंगे स्लाइड करके तो सारे वीडियो मिल जाएंगे। ये दो है 2021 का है, सेट टू है। सेट देखो 2021 में कोरोना आ गया था, जिसकी वजह से सातों सेट का एग्जाम नहीं हुआ था, बच्चे प्रमोट कर दिए गए थे। जो बच्चे प्रमोट नहीं किए गए थे उनका केवल दो सेट का एग्जाम हुआ था, सेट वन सेट टू। तो सेट वन का भी मैंने वीडियो अपलोड, अभी सेट टू का अपलोड कर रहे हैं, इसके बाद सेट वन का भी अपलोड कर देंगे। ठीक, और एक चीज़ और आपको बता दें प्यारे बच्चों, जो बच्चे हमारे कोर्स को परचेज करना चाहते हैं, यानी 2022 से लेकर 2021 तक प्रीवियस ईयर पेपर लेना चाहते हैं, पूरा का पूरा सोल्यूशन मात्र आपको सात सेट, एक सब्जेक्ट के सात सेट इक्कीस रुपए में मिलेंगे। अगर आपको सारे सब्जेक्ट परचेज करने हैं तो आपको एक सौ पाँच रुपये देना पड़ेगा दोस्तों, एक सौ पाँच रुपये देना पड़ेगा। ठीक है, एक सौ पाँच रुपये में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे और एक सब्जेक्ट के सात सेट मिलेंगे। जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं वो बच्चे इस व्हाट्सअप नंबर या हमारे टेलीग्राम पर जाकर परचेज कर सकते हैं। थोड़ा भी डाउट हो, कहीं पे प्रॉब्लम हो रही है तो इस व्हाट्सअप नंबर से इस, इस पे कॉल पर कॉल <clears throat> भी कर सकते हैं। ठीक, जो भी प्रॉब्लम होगी इस पे आप बात कर सकते हैं। और अगर आपको परचेज करना है तो हमारे <clears throat> SKM study पे भी परचेज कर सकते हैं, ठीक, या फिर इस पर भी आपको मिल जाएगा। आपको मात्र इक्कीस रुपये में सात सेट, याद रखना सात सेट, और 2021 का भी सेट मिलने वाला है। ये जो 2021 है ना, इसका भी सेट वन सेट टू का भी सोल्यूशन मिल जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, यानी दो साल का आपका सोल्यूशन अब मिलने वाला है। ठीक, तो जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं वो एक सौ पाँच रुपये पेमेंट करके परचेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अब देखिए, इस पेपर्स का सोल्यूशन मैंने आपके बोर्ड कॉपी में किया है दोस्तों। जो आप बोर्ड कॉपी, जो आप बोर्ड में परीक्षा दोगे ना, देखो वही कॉपी यहाँ पे मैंने ले आया है। ये बहुत ज़बरदस्त कंटेंट है, इस तरीके का कंटेंट आपको कोई चैनल देने वाले नहीं है। मात्र इकलौता चैनल ये ऐसा चैनल है, यहीं पे आपको मिलेगा दोस्तों। देख रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त पूरा चित्र भी बनाया गया है आसानी से, ठीक। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो अभी इस पर आप पेमेंट करिए और सारे सब्जेक्ट एक सौ पाँच रुपये में ले लीजिए और मन लगा के पढ़ाई करिए। गारंटी है आपका नाइन्टी परसेंट लाने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक। क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों जो प्रीवियस ईयर पेपर है उसी में से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन फंसते हैं। तो अगर आप अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं तो आप परचेज करके पढ़ाई करिए मन लगा के और धुआं धुआं कर दीजिए पेपर। अब चलिए इस पूरे पेपर्स का सोल्यूशन करते हैं, ठीक है। देखो दोस्तों, जब आप एग्जाम में बैठोगे ना तो आपको ये बोर्ड कॉपी मिलेगी और बोर्ड कॉपी में एक चीज़ आपको और बता दें, जब आप बोर्ड की कॉपी में बैठोगे तो क्या होगा दोस्तों, इस तरीके से पेपर मिलेगा, ठीक है। ये पेपर मिलेगा, साथ ही साथ इस तरीके से ब्लैंक कॉपी मिलेगी। और ये कॉपी में आपको कैसे भरना है अभी आपको एक मॉडल यहाँ पे भर के बता दे रहे हैं, ठीक है। देखिए हमारे पास एक मॉडल है ऑलरेडी, इसको मैंने कंप्यूटर से भरा है, बट आप लोग पेन से भरेंगे, ठीक। यहाँ पे जो रोल नंबर 2023 में आपको मिलेगा दोस्तों, वो आपके 10 अंक का रोल नंबर होगा। तो 10 अंक का रोल नंबर यहाँ पे देखो मैंने भरा है। उसके बाद ये अंकों में लिखा है, इसे शब्दों में आप दो तीन दो पाँच दो तीन पाँच चार पाँच शून्य इस तरीके से शब्दों में लिखना है। फिर प्रश्न पत्र आपको यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र डाल देना है, क्योंकि हर सब्जेक्ट का एक ही प्रश्न पत्र होता है, इसलिए यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र डालना है। प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक आपको यहाँ पर भरना है। अब संकेतांक कहाँ से पाओगे, तो आपको यहाँ पे बता देते हैं कि संकेतांक पेपर के दाहिने साइड में होता है। यहाँ पे देखिए पेपर है, यहाँ पे ये वाला जो भाग है यही संकेतांक होता है। ये वाला संकेतांक मत मान लेना, ठीक है। ये संकेतांक जो है पेपर के दाहिने साइड में, हर पेपर के दाहिने साइड में यहाँ पे संकेतांक लिखा होता है, ठीक है। तो यही संकेतांक आपको इस बॉक्स में भर देना है। फिर परीक्षा का दिन जो भी होगा यहाँ पे डाल देना है, परीक्षा तिथि एवं पाली, परीक्षा तिथि यहाँ पे, और फिर डैश करके पाली, जिस पाली में आप देंगे, जैसे दो बजे से जो परीक्षा होगी वो द्वितीय पाली में, जो सात से आठ बजे तक की तक स्टार्ट होगी वो प्रथम पाली में आती है, ठीक। केंद्र का नाम यहाँ पे भर दोगे, जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हैं उसी केंद्र का नाम यहाँ पे भरना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अब देखो हर पेपर्स का सोल्यूशन प्रश्न का कर देते हैं। पहला है आवृत बीजी पादपों के पुष्प के नर जनन, नर जननांग को कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? पुमंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पुमंग, याद रखना। नरभक्षी होता है। नरभक्षी क्या होता है? समयुग्मजी होता है। देखो यहाँ पे एग्जाम में इस तरीके से आपको Board Exam में लिखना है, याद रखना, ठीक है। इस तरीके से Board Exam में लिखना है। सही विकल्प आपको याद रखना। मैं यहाँ पे आपको सुविधा के लिए प्रश्न भी उतार दिया हूँ, बट आपको एग्जाम में प्रश्न नहीं उतारना है, डायरेक्ट आपको उत्तर लिखने हैं। ओके मेरे प्यारे बच्चों, उत्तर लिखने हैं, प्रश्न आपको नहीं उतारने। तो आवृत बीजी पादपों के पुष्प के, यानी देखो इसका मैंने प्रश्न भी लिखा है ये, और उत्तर भी लिख दिया है, ठीक। ये आपके 2021 का 348 जीआई पेपर है। तो पहला ये प्रश्न का उत्तर यहाँ पे लिखा हुआ है। नरभक्षी युग होता है समयुग्मजी। जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग होता है, इनमें से कोई नहीं, यानी जो जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। बेकरी में नहीं होता है, प्रतिजैविक औषधियों के निर्माण में नहीं होता है, इंसुलिन में नहीं होता है। तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन सही है, यानी इनमें से कोई नहीं। अमरबेल होता है। अमरबेल क्या होता है? घ नंबर में, तो अमरबेल याद रखना पूर्ण तथा परजीवी होता है। क्या होता है? पूर्ण तथा पर, प, पूर्ण तना परजीवी होता है, ठीक। अब देखिए अगले दूसरे का क है टर्नर सिंड्रोम और क्लीनेफेल्टर सिंड्रोम में गुणसूत्र की संख्या लिखिए। तो ये पेज पलटेंगे दोस्तों, अब यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे लिखेंगे, देखिए प्रश्नोत्तर दो, ये टर्नर सिंड्रोम यहाँ पे लिखा हुआ है प्रश्न, और इसका उत्तर देखिए टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या 45 यानी 45 प्लस एक्स, और क्लीफेंडर में गुणसूत्रों की संख्या 47 होती है, ठीक है दोस्तों। फिर देखिए दूसरे का ख है, यहाँ पे लीडिंग कोशिकाओं से स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए। तो यहाँ पे देखिए लीडिंग कोशिकाओं से स्रावित होने वाले हार्मोन का नाम क्या है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है। कौन है दोस्तों? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है। अनिषेक फलन क्या होता है? तो अनिषेक फलन बिना निषेचन के फल बनाने की क्रिया को अनिषेक फलन कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? अनिषेक फलन कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए प्रेषक आरएनए को यह नाम किसने दिया? तो याद रखना जैकब और मोडार ने प्रेषक आरएनए का नाम दिया है, ठीक। तो यहाँ पे घ, दूसरे का घ का ये उत्तर हो गया। अब आते हैं अंगा में, जरा ध्यान देना सभी बच्चे, इस अगर हमारे परचेज करना चाहते हैं 2021 से लेकर 2022 तक के मॉडल पेपर्स का सल्यूशन, यानी प्रीवियस ईयर में जो एग्जाम हो गया है उनका सल्यूशन, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप जानते हैं 70 से 80% प्रीवियस ईयर पेपर से ही आता है। तो हमारे इस नंबर पे जाके पेमेंट करके सभी सब्जेक्ट यानी एक सब्जेक्ट के सात सेट का सोल्यूशन इक्कीस रुपये में ले सकते हैं। अगर आपको पांचों सब्जेक्ट लेना है तो एक सौ पाँच रुपये पेमेंट करने पड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखिए, अगला है अंगा नंबर सहोपकारिका की परिभाषा। को सहोपकारिका की परिभाषा क्या है? दो जात के जीवों का साथ रहना जिनमें दोनों को लाभ पहुंचता है किंतु प्राकृतिक दशाओं में अलग-अलग नहीं रह सकते हैं, सहोपकारिता कहलाता है। ओके दोस्तों, अब जानते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर आ जाते हैं। प्रश्नोत्तर नंबर तीन, अपूर्ण प्रभाविता का उदाहरण समझाइए। देखिए अपूर्ण प्रभाविता को उदाहरण लिखिए है, यहाँ पे है विषयसी लक्षणों के युग में एक लक्षण दूसरे पर अपूर्ण रूप से प्रभावित होते हैं, यह घटना अपूर्ण प्रभाविता कहलाती है। उदाहरण के लिए मिराबिलियस जलापा या गुल गुलाबास के पौधों में लाल पुष्प व सफ़ेद पुष्प युग्म पौधे के मध्य संकरण कराने पर पीढ़ी में सभी फूल या फूल लाल या सफ़ेद न होकर गुलाब रंग के होते हैं। एफ टू पीढ़ी में एक लाल, दो गुलाबी व एक सफ़ेद पुष्प यानी एक अनुपाते दो अनुपाते एक युक्त पौधे प्राप्त होते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखिए, अनु आगे है, यहाँ पे जरा ध्यान देना, अनुलेखन पर टिप्पणी लिखिए। अनुलेखन पर टिप्पणी क्या है, जरा ध्यान। ट्रांसक्रिप्शन डीएनए के रज्जुक में कूट के रूप में निहित अनुवांशिक सूचनाओं में एमआरएनए में प्रतिलिपिकरण अनुलेखन कहलाता है। अनुलेखन कहलाता है। इस प्रक्रिया के लिए आरएनए पॉलीमरेज नामक एंजाइम सहायक होते हैं। सर्वप्रथम डीएनए के न्यूक्लियोटाइड्स बन-, बनने तत्पश्चात डीएनए रज्जुक अलग होकर सांचे के समान कार्य करने लगते हैं, जिसके अनुसार नई श्रृंखला में क्षारक क्रम व्यवस्थित होते हैं, वह एच बंधों द्वारा आपस में जुड़ जाते हैं। ठीक, अब देखिए साधारण जुकाम पर टिप्पणी लिखिए। दोस्तों साधारण जुकाम पर टिप्पणी यहाँ पे लिखना है, जरा ध्यान देना। आपके तीसरे का ग आंसर है, तीसरे का ग साधारण जुकाम। ठीक है, चलिए 2021 के पेपर्स का सोल्यूशन हो रहा है। राइनोफेरिजाइटिस अत्यधिक नजला या जुकाम के नाम से भी जाना जाता है। यह ऊपरी श्वसन तंत्र का आसानी से फैलाने वाला संक्रमण रोग है जो अधिकांशतः नसिका को प्रभावित करता है। इसके लक्षणों में खांसी, गले की खराश, नाक में स्राव, राइनोरिया।
राइनोरिया और ज्वर आते हैं। लक्षण आमतौर पर सात से दस इन भीतर समाप्त हो जाता है। हालांकि कुछ लक्षण तीन सप्ताह तक भी रह सकते हैं। ऐसे दो सौ से अधिक वायरस होते हैं जो सामान्यतः जुकाम का कारण बन सकते हैं। राइनो वायरस इसका सबसे आम कारण है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको राइनो वायरस सही करना है तो आप नियमित रूप से सरसों का तेल नाक में डालिए और आपका जो राइनो वायरस है, ये जो आपको हमेशा जुकाम हुआ रहता है, वो सही हो जाएगा। याद रखना दोस्तों, सरसों का तेल रामबाण हो सकता है। ठीक है, अगर आपके होंठ फट रहे हैं तो आप अपने नाभि में रोज़ कड़ुआ का तेल लगाएंगे तो आपका होंठ भी नहीं फटेगा। ठीक है, कुछ लोग वैसलीन लेकर चलते हैं तो वैसलीन लेना बंद कर दीजिए, बोरो प्लस लेना बंद कर दीजिए। अब आपको क्या करना है, अपने नाभि में कड़ुआ का तेल लगा के अपने होठों को मुलायम बना लेना है दोस्तों। अगला देखिए, विलुप्त प्रजाति से आप क्या समझते हैं? देखो, विलुप्त प्रजातियां यह वैसी प्रजातियां हैं जो जंगलों या अभयारण्य में सामान्यतः नहीं पाई जाती, जैसे ढूंढो प्रजातियां, बी आर संकटग्रस्त प्रजाति। यह वैसी प्रजाति है जिनकी संख्या इतनी कम हो गई हो कि विलुप्त होने का खतरा उत्पन्न हो गया। ठीक है दोस्तों, अब देखिए वन्य जीव संरक्षण हेतु वैधानिक उपाय बताइए। ठीक, वन्य जीव के प्राकृतिक आवासों को बिना नुकसान पहुंचाए नियंत्रण करना। दूसरा है वन्य जीवों को शिकार पर पूर्णतया प्रतिबंध लगा देना। अब आगे देखिए दोस्तों, इसी में वन्य क्षेत्रों में जैवमंडल निर्जीव की स्थापना और चौथा नंबर फोर नंबर राष्ट्रीय पार्क अभ्यारण्य की स्थापना करना। ठीक, ये है वन्य जीव का संरक्षण करने के उपाय। तो दोस्तों अगर हमारे कोर्स को परचेज करना चाहते हैं, मात्र आपको सात सेट इक्कीस रुपये में मिलेंगे। अगर ये परचेज कर लेंगे तो आपको नाइन्टी परसेंट गारंटी है कि आपको नाइन्टी नंबर लाने से कोई रोक नहीं सकता है। ठीक है, तो जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं वो हमारे व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं या हमारे SKM study टेलीग्राम पर भी ये सारे सेट अपलोड हैं, वहाँ जाके डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, हर सब्जेक्ट के साथ साथ मात्र इक्कीस रुपये में आपको मिलने वाले हैं। अगर पाँचों लेना है तो एक सौ पाँच रुपये आपको परचेज करना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, अब देखिए अगला, अब प्रश्नोत्तर नंबर चार के लिए चलते हैं। परिवार नियोजन की यांत्रिक विधियां लिखिए। दोस्तों परिवार नियोजन की यांत्रिक विधियां क्या है, जरा ध्यान देना। परिवार नियोजन की स्थायी विधियां गर्भ गर्भ निरोधक की शल्य क्रिया विधियों को स्थायी विधियां कहा जाता है। पुरुषों में इसे वैक्सेक्टोमी व स्त्रियों में इसे ट्यूबेक्टोमी के नाम से जानते हैं। यह कारगर व स्थायी उपाय है, लेकिन परिवर्तनीय नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा परिवार नियोजन की यांत्रिक विधियां। अब आ जाते हैं मानव शुक्राणु की संरचना का सचित्र वर्णन करना है। मानव शुक्राणु, ठीक है, तो यहाँ पे सचित्र देखिए, चित्र तो इसका ये है, ओके। अब इसका हम लोग देखते हैं इसकी टिप्पणियां में क्या है दोस्तों। ये मानव, जरा ध्यान देना, चौथे का, ये चौथे का आपका, एक मिनट दोस्तों, ये थोड़ा हम्म, जरा ध्यान देना दोस्तों, चौथे का आपका यहाँ पे ख नंबर है, मानव शुक्राणु की संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूरा उत्तर लिखा हुआ है कि शुक्राणु नर युग्मक होते हैं जो वृषण के भीतर नर जर्म कोशिकाओं के द्वारा उत्पन्न होते हैं। शुक्राणुओं की संरचना दोस्तों, शुक्राणुओं की संरचना अलग अलग जीवों में अलग अलग प्रकार की होती है। जैसे मानव में चम्मच के आकार का, चूहों में हुक के आकार का और स्टेफेरिस में अमीबो बोइड के और पूंछ विहीन क्रिस्टोसियन जीवों में तारेनुमा तथा पक्षियों में सिर पल्लाकार होता है। ठीक है, यानी हर जीवों में अलग अलग उनका वो होता है, ठीक है, संरचना। तो ये मानव <clears throat> शुक्राणुओं की संरचना का ये आपका चित्र बना हुआ है। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, चौथे का ग देखते हैं। तो जो बच्चे अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, आशा करते हैं दोस्तों आपको जरूर वीडियो अच्छा लगेगा, तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेंडल के पृथक्करण के नियम की उदाहरण, यानी चौथे का ग है, जरा ध्यान देना, ये आपके चौथे का मेंडल के पृथक्करण के नियम की उदाहरण सहित व्याख्या करना है। ठीक है, ये मेंडल हैं, तो इसी आधार पर मेंडल ने वंशागति का प्रथम नियम प्रभाविता का नियम दिया है। इसके अनुसार जब एक या एक से अधिक वैकल्पिक लक्षणों के माध्यम क्रॉस करते हैं तो वे लक्षण एफ वन पीढ़ी में प्रकट हो जाते हैं, वह प्रभावित प्रभावी लक्षण कहलाती है तथा वो लक्षण पीढ़ी अपना प्रभाव नहीं दिखा पाता, वह अप्रभाविता लक्षण कहलाती है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए वाटसन तथा क्रिक द्वारा प्रतिपादित डीएनए के द्विगुणित हेलिकल मॉडल का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो इसका आंसर ये है, आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। थोड़ा फटाफट करते हैं दोस्तों, क्योंकि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा आंसर दिखाने का प्रयास करते हैं। पांचवें का क देखिए, आमातिसार तथा दाद पर टिप्पणी लिखिए।
तो दो आमातिसार तथा दाब पर टिप्पणी क्या है? इसमें छोटे छोटे दानों का वृत्त प्रकट होता है जिसके सूखने पर और बड़े वृत्त दाने निकलते हैं। दानों में बड़ी खुजली और जलन होती है। बहुआ खुजलाने से घाव हो जाते हैं जिसमें मवाद पड़ जाता है। दांत की चिकित्सा के लिए अनेक औषधियाँ प्राप्त और नई औषधियों में लगाने और खाने की फफूंद ना, नाशक दवाएं भी अब प्राप्त हैं। तो ये रहा आमातिसार तथा दांत पर टिप्पणी। अब देखिए सक्रिय तथा दांत पर टिप्पणी क्या है, यानी ये दूसरा सक्रिय और निष्क्रिय प्रतिरक्षा के बारे में समझते हैं। ठीक है, पांचवें का ख। दोस्तों सक्रिय प्रतिरक्षा किसी परपोषी के शरीर में प्रतिज, प्रतिजन एंटीनेस के पहुंचने पर प्रतिरक्षी पैदा होते हैं, जो इसे सक्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। निष्क्रिय प्रतिरक्षा जब शरीर की रक्षा के लिए बने बनाए प्रतिरक्षी सीधे ही शरीर को दिए जाते हैं तो यह निष्क्रिय प्रतिरक्षा पैसिव इम्यूनिटी कहलाती है। अब देखिए दोस्तों पांचवें का ग, पांचवें का ग समझ लेते हैं। यहाँ पे इधर पलटते हैं, थोड़ा वीडियो बड़ा होने वाला है लेकिन बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों। एस्केरिएसिस रोग क्या है, मनुष्य में इसके संरच संचरण तथा नियंत्रण के बारे में लिखिए। जरा ध्यान देना दोस्तों, एस्केरिएसिस रोग क्या है, तो एस्केरिएसिस गोल कृमि एस्कैरिस लम्ब्रिकाइडस परजीवी के कारण होने वाली बीमारी है जो पचासी परसेंट से अधिक मामलों में संक्रमण के कोई लक्षण नहीं होते हैं। विशेष रूप से यदि कृमि का आकार छोटा, कृमि की संख्याओं के साथ ही लक्षण भी बढ़ जाते हैं और बीमारी की शुरुआत में सांस की तकलीफ या बुखार हो जाता है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मनुष्य में रोग जनन किस प्रकार के रोग उत्पन्न करते हैं, तो ध्यान देना यहाँ पे आपका ये पांचवें का घ है, यानी आपके पांचवें का घ है। ठीक, तो पांचवें का घ का यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसे देख सकते हैं, क्योंकि हर क्वेश्चन पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा दोस्तों, इसलिए आपको पूरा रीड कर लेना है। आप स्क्रीनशॉट लेके इसे देख लीजिए या इसका Pdf आपको SKM study Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको मिल जाएगा। कहाँ पे मिलेगा दोस्तों इसका Pdf? SKM study Telegram पर। चलिए अब आ जाते हैं छठवें नंबर। छठवें नंबर में देखिए निम्नलिखित पर टिप्पणियां लिखना है। क्या लिखना है? जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत और बीटी फसलें। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत की पूरी टिप्पणी यहाँ पे लिखी गई है। ठीक, और उसके बाद बीटी फसलें इसी में है। ठीक है, अब आगे देखिए, अब देखिए अगला नंबर, यहाँ पे जरा ध्यान देना दोस्तों, ट्रांसजेनिक जंतुओं पर टिप्पणी लिखना है, ये क्वेश्चन आपको करना है। कृषि क्षेत्र में जैविक प्रौद्योगिकी की क्या उपयोगिता है, ठीक, बीटी फसलें आपको लिखना है, बहुत ही सरल है। और कृषि क्षेत्र में जैविक प्रौद्योगिकी की क्या उपयोगिता है ये आप जरा लिखना, क्योंकि ये बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है। ठीक है, हम ये बताते हैं, ट्रांसजेनिक जंतुओं पर टिप्पणी लिखिए। ट्रांसजेनिक जंतुओं पर टिप्पणी ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसे, ठीक। और ये है पूरा ट्रांसजेनिक। और यहाँ पे देखिए बीटी फसलें भी अभी ये छोड़ा गया था, छठवें का का दूसरा, छठवें का बीटी फसलें क्या है यहाँ पे लिखा गया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों। चलिए सातवां नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। सात नंबर, मनुष्य के मादा जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए या आवृत बीजी पुष्प की संरचना का सचित्र वर्णन। तो मनुष्य के मादा जनन तंत्र का सचित्र वर्णन यहाँ पे किया गया है, ये अंडाशय है, ठीक है। और इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, बहुत ही ज़्यादा ये पॉपुलर क्वेश्चन है दोस्तों, इसे आपको जरूर जरूर इसे याद कर लेना है, चित्र सहित याद कर लेना, ठीक। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन आठवें नंबर पर चलते हैं। मेंडल के स्वतंत्र आव्यूहन के नियम का वर्णन कीजिए। यहाँ देखिए ये आठ नंबर ये है और ये है, अथवा में करके है, तो मैंने ये वाला नहीं किया, ये वाला किया। मेंडल के स्वतंत्र आव्यूहन के नियम का वर्णन कीजिए, तो यहाँ पर देखिए वर्णन किया गया है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर प्रश्न नंबर नौ, प्रश्न नंबर नौ, उत्तरी अमेरिका के रेगिस्तान के चू-, चूहों में अनुकूलन, ठीक है, तो अनुकूलन बताना है यहाँ पे, ये नौवें का पहला, तो नौवें का पहला ये पूरा उत्तर यहाँ पे दिया गया है, आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे। अब नौवें का दूसरा देखिए, पादपों में तापमान संबंधी अनुकूलन, यानी आपको पेपर में क्वेश्चन दिखा देते हैं। यहाँ आप देखिए स्व स्थानों पर संरक्षण तथा वाहन स्थानों पर संरक्षण, ठीक है, ये इसमें नहीं, ये है पादपों में तापमान संबंधी अनुकूलन, ये है नौवें का, ठीक। अब देखिए तो यहाँ पर ये आंसर है। फिर छठवें का ख देखते हैं। अब ये जो बचा था दोस्तों छठवें का ख, ये कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी की क्या उपयोगिता है, तो कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी की उपयोगिता यहाँ पे लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी छठवें का क किया था, ख छोड़ दिया था, लास्ट यहाँ पे देखिए छठवें का क भी है, ठीक, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर छठवें का घ, छठवें का घ देखिए, निम्नलिखित में अंतर कीजिए, राष्ट्रीय उद्यान, हाँ, हाँ, राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभयारण्य क्या है, तो यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय उद्यान के बारे में यह पूरा लिखा गया है, छः का का पहला, ठीक, अभयारण्य ये दूसरा नंबर यहाँ भी लिखा गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, ठीक, ये पूरा आंसर यहाँ पे क्लियर होता है। तो दोस्तों नौ से लेकर पूरा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। बाकी जो भी प्रॉब्लम होगी वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आशा करते हैं ये दोस्तों वीडियो जरूर अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। दूसरी चीज़, अगर हमारे कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो इस नंबर से संपर्क करें। आपको सात सब एक सब्जेक्ट के सात सेट इक्कीस रुपये मिलेंगे। अगर सभी सब्जेक्ट खरीदना है तो एक सौ पाँच रुपये में आपको पैंतीस Pdf भेजे जाएंगे, जिसको पढ़कर आप नाइन्टी परसेंट ला सकते हैं एग्जाम में। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।